आज मैं बनाने जा रही हूँ HyderabadiChickenMasala. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही फ्लेवरफुल, कलरफुल रेसिपी है। बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको इस रेसिपी में। और आप जब इस रेसिपी को बनाएंगे तो आप कहेंगे मुझे ये रेसिपी पहले क्यों नहीं पता थी। बहुत ही टेस्टी चिकन, जो नॉर्मल चिकन बनता है उससे एक डिफरेंट टेस्ट होता है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रुचि। स्वागत है आपका मेरे channel Ruchi's cooking and lifestyle vlogs में। कैसे हैं आप? I hope आप सब सही होंगे और सेफ होंगे। स्टार्ट करते हैं रेसिपी से। सबसे पहले इस रेसिपी के लिए हमको चिकन को मैरिनेट करना होगा। उसके लिए हमें पहले प्याज का जो प्याज है उनको भुना हुआ प्याज चाहिए, फ्राइड अनियन चाहिए हमको। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा ज़्यादा ही तेल लिया है और मैंने चार अनियन लिए, मीडियम साइज अनियन। उनको मैं अच्छे से तेल में बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। ये फ्राइड अनियन डालने से इसका टेस्ट ही एक अलग लेवल का हो जाता है और इस रेसिपी में ये पड़ता ही पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने ये प्याज सारे इसमें डाल के बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक, जैसे हम पकौड़े के लिए प्याज करते हैं बिल्कुल वैसे ही पकौड़े की तरह फ्राई कर लेंगे। अब मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया जिसमें मैं मैरिनेट करूँगी और इसमें मैंने, मैं जो ये रेसिपी में चिकन ले रही हूँ, मैं हाफ़ के जी चिकन लूँगी, 500 ग्राम। उसके हिसाब से मैं आपको सारे जो मेज़रमेंट है वो बताऊँगी। तो यहाँ पे मैंने कर्ड लिया है, वन थर्ड कप कर्ड लिया है मैंने। कर्ड बिल्कुल प्लेन कर्ड है, खट्टा भी नहीं है, मीठा भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल कर्ड है। थोड़ा बीट कर लिया था मैंने, हल्दी डाल दी है मैंने और धनिया पाउडर डाल दिया है यहाँ पर। यहाँ पे मैं धनिया डाल दिया है अच्छे से चॉप किया हुआ महीन करके। और इसके बाद मैंने यहाँ पर जो मैंने ये अनियन फ्राई किए थे इनको इसमें से मैं इसका हाफ़ डालूँगी। मीन्स कि अगर मैंने चार अनियन किए हैं तो टू अनियन के बराबर लगभग इसका हाफ़ करके मैं डाल दूँगी। तो मेरा ये पूरा एक कप के बराबर हुआ था प्याज, तो मैंने हाफ़ कप प्याज डाल दिया है इसमें। अगर मैं कप से बताऊं तो थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाला है, अपना जो होममेड गरम मसाला है थोड़ा सा, और chicken masala भी डाल दिया है। और यहाँ पे जो मैंने इस रेसिपी की जान है वो है ये सरसों का तेल। मैंने टू टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है, वो भी इसमें डाल दिया है, क्योंकि इसका एक अलग ही टेस्ट आता है मैरिनेशन में जब हम सरसों का तेल डालते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चिकन पहले नहीं डालना है, पहले मसाले और ये सब चीज़ें डालेंगे, क्योंकि इसे आपस में अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, नहीं तो कोई चीज़ कम कोई चीज़ ज़्यादा होती है। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है।
लहसुन का पेस्ट अच्छा लगता है चिकन में तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए। बाकी अगर आप कम खाते हैं लहसुन तो आप कम भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने ये चिकन लिया है, मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था चिकन को और ड्राई कर लिया था थोड़ी देर इस छन्नी में रख के। अब मैं इस चिकन को इसमें डाल डाल रही हूँ और इसको अच्छे से हम मसालों को इसमें मिक्स करेंगे चिकन को, जिससे जो आ, मैंने चिकन में, मैं आपको एक बात और बता दूँ, चिकन में मैंने पहले थोड़े से कट कर लिए थे जिससे जो मसाले हैं उसके अंदर अच्छे से चले जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सारी चीज़ों को अच्छे से चिकन में मिक्स कर लिया है। इसके बाद हम चिकन को आठ घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। कम से कम एक घंटा तो रखिए रखिए, बाकी उसके बाद आप जितना ज़्यादा रख सकते हैं तो वो उतना ही अच्छा टेस्ट देगा। और मैंने नमक भी ऐड किया था इसमें, मैं दिखा नहीं पाई आपको, तो इसमें नमक भी ऐड किया मैंने। थोड़ा सा नमक कम ही ऐड करना क्योंकि बाद में भी अगर आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप बाद में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तवा ले लिया है। तवे में मैं मसाले बना रही हूँ जो इसकी जान है इसमें चिकन की। तो यहाँ पर मैंने तवे में रोस्ट करूँगी थोड़ा सा। मैंने टू टीस्पून मैंने कोरिएंडर लिया है, साबुत कोरिएंडर, और वन टीस्पून मैंने जीरा लिया है, साबुत जीरा, और थोड़े से पीस मैंने दालचीनी के लिए हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ पर चार लौंग ली हैं और थोड़ी सी मैंने वन टीस्पून के करीब सौंफ ली है। सौंफ ज़रूर डालिए, सौंफ से बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और डाइजेशन पे भी सही रहता है। तो इन चीज़ों को अच्छे से घुमा लेंगे। काली मिर्च भी डाल सकते थे, मैंने काली मिर्च नहीं डाली क्योंकि मेरे पास पाउडर है, आपके पास काली मिर्च है तो साबुत काली मिर्च वो भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से रोस्ट कर लिया था और एक बोल में डाल के ठंडा कर लिया। अब इसको मैं मिक्सी के ग्राइंडर में डाल के इसका मैंने पाउडर बना लिया है अच्छे से। अब मैं यहाँ पर जो मैंने अनियन को फ्राई किया था, यहाँ पर ये डाल डाल के मैंने ये इसका मसाले के संग इसको पीस लिया। अब मैंने कढ़ाई में जो सेम कढ़ाई थी उसी कढ़ाई में मैंने आठ से दस कलियाँ लहसुन की ली हैं और थोड़ा सा मैंने अदरक लिया है एक इंच के बराबर। इसको मैं थोड़ा सा बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, कलर नहीं चेंज होना है, बस इससे जो इसका कच्चापन है इन दोनों का वो चला जाना चाहिए, इतना किया है। यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए हैं, उनको मैंने रफली मोटा मोटा काट लिया है। बहुत ज़्यादा भूनने की नीड नहीं है यहाँ पर आपको, आप यहाँ पर थोड़ा सा ही भूनेंगे जिससे कच्चापन चले जाए प्याज का। और यहाँ पर मैंने अब डाल दिया है काजू, काजू को भी इसके संग भून लेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें टमाटर तो पड़ता नहीं है इस ग्रेवी में इसकी, तो इसमें हम काजू से ही हमारी ग्रेवी अच्छी होगी थिक। और जो हमने प्याज डाला है अनियन फ्राइड करके उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
तो बस इन चीज़ों को अब फ्राई करने के बाद मैं निकाल ले रही हूँ एक प्लेट में और इसको मैं ठंडा कर लूँगी पहले। ये मैंने निकाल लिया है, अब मैं इसको ठंडा कर लेती हूँ। बस अब मैं जो ये प्याज है, जो मैंने भुने थे प्याज, लहसुन, अदरक, काजू, इनको भुना था, इसको मैं मिक्सी के जार में डाल के, सेम जार में ही डाल के इन, इनको भी पीस लूँगी, इनका भी पेस्ट बना लूँगी अच्छा सा। अब उसी कढ़ाई में आपको बर्तन अलग अलग नहीं लेना है, सेम कढ़ाई लेनी है और जो तेल बचते जाता है उसमें ही रहने दीजिए। जो बाकी प्याज का बचा हुआ, जो मैंने प्याज भूना था उसी का जो बचा तेल है वही यूज़ कर रही हूँ मैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ये जो फूल होते हैं उसके गरम मसाले वाले वो डाल दिए हैं और थोड़ा सा मैंने जायफल भी डाला है, वन फोर्थ जायफल का पीस डाला है मैंने, उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बाकी मैंने ये अपना जो पेस्ट बनाया था मसाला भून जो है उसका पेस्ट अभी पूरा जो बनाया प्याज व्याज सब चीज़ों का, वो मैंने इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से भून लेना आप। जितना आप भूनेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और one teaspoon red Kashmiri chilli powder डाल दिया है। आपके पास अगर साबुत रेड कश्मीरी चिली है तो आप स्टार्टिंग में जब मसाले भूने थे, हमने ड्राई रोस्ट किए थे, वहाँ पर भी डाल सकते थे। मैंने यहाँ ऐड किया है। मसालों को भी अच्छे से भून लेंगे इनके साथ और तेल रिलीज़ होने तक अच्छे से भूनना है। यहाँ पर मेरा अब तेल रिलीज़ होने लग गया है यहाँ से मसालों से, तो मैंने अब यहाँ पर अच्छे से भून लिया है। अब जो मैंने अपना, देखिए मेरा तेल रिलीज़ हो गया है। इसके बाद अब इस इसमें मैं चिकन जो मैंने मैरिनेट करने के लिए रखा था वो मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी। है चिकन और सारी चीज़ें इसमें, इनको आपस में एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे और अच्छे से भूनना है थोड़ी देर चिकन को और मसालों को। तो मैं यहाँ पे भून ले रही हूँ इसको और कवर करके रख दे रही हूँ पकाने के लिए। यहाँ पर मेरे सात मिनट हो चुके हैं। मैंने एक बार ढक्कन हटा के इसको मैं चला लूँगी क्योंकि इस रेसिपी में अभी पानी नहीं पड़ेगा चिकन में। ये बिना पानी के, क्योंकि चिकन में भी अपना पानी होता है और हमने तेल डाला है उसी में ये पकेगा। इस चिकन की यही खासियत है। तो बस मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा हिला लेती हूँ जिससे ये नीचे जले ना, तले ना लगे, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा चिकन का। बस ऐसी थोड़ी थोड़ी देर में इसको घुमाते रहेंगे। आप चाहें तो इसमें एक विसल भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी नहीं, मैं बताऊंगी आपको। तो बस यहाँ थोड़ा हिला के, थोड़ा घुमा के मेरा यहाँ पे चिकन रेडी हो गया है। जब आपका चिकन में मसाले, आपके चिकन और मसाले अच्छे से भुन जाएंगे, उस पोजीशन पे आप वहाँ पे इसको एक विसल लगा लेना, तो थोड़ा सा और जल्दी गल जाएगा, बट ज़रूरत नहीं है, ये वैसे भी मैरिनेट चिकन था। तो यहाँ पर मैंने इसमें कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर दिए हैं।
देखिए कितना अच्छा कलर आया है चिकन का और टेस्ट में भी बहुत अच्छा होता है। ये कैमरा दिखा नहीं पा रहा है कि रियल में ये कैसा बना है, बट ये बहुत टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो को बनाने में। तो यहाँ पर मैंने प्लेटिंग कर ली है। देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है चिकन। आप इसको पराठे के संग खा सकते हैं या बटर नान हो गई, कोई भी जो रोटी आपको अच्छी लगती है उनके संग खा सकते हैं या जीरा राइस के संग ले सकते हैं, बट इसका टेस्ट बहुत अल्टीमेट टेस्ट होता है, बहुत डिलीशियस होता है। तो ज़रूर ट्राई करें मेरी रेसिपी को। रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.